टिकमकड़ जुले की नगर खरगापूर शासकी कन्या उच्वतर माध्मे के विध्याली में आज मदवर्दीश जन अभ्यान परिशिद वहाड फूल ने सहिदराबाद की सविंक्त तत्वाधान में शिवर लगाकर योग ध्यान कराया है जिसका उदेश हर व्यक्ति तनाफ मुक्त रहें वम शरीर के विकारों को योग ध्यान की माध्यम सी शरीर का श्रुद्धिकरन कर सके कारिक्रम के दुरान सभी प्रतिभागियों का आनलाइन रजिस्ट्रेशन भी करवा है जिसमें सभी नी किस जुन दौजार्टीवीस को अंतोरा स्टिय योग दिवस पर सभी ने योगी क्रियाव में भाक लेने का संगल पढ़िया है प्रसिक्षन लेने के उपरांत सभी ने भरोसा दला है कि हम सभी स्वयम एवं अपनी परिवार और इस साला परिवार में सभी को ध्यान करवाएंगे इवं इन कारिक्रम में प्रसिक्षित श्री मनेश सोनी जनभ्यान परिशद नवांकुर संस्थापुर्ण भूमी समाज सिवा समीती घरगापुर भी उपस्थित रहे कारिकरम के नोडल अधिकारी के रूप में लखनलाल राजपोट उपस्तित रहे हैं कारिकरम के प्रांद श्रीर राजकुमार तिवारी संकुल प्राचारी ने जिले से पधारी टीम एवं सभी प्रतिभागियों का अभार प्रदर्शित कर सभी से आशा चाहि हैं कि सभी को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करे सर आज जो आपकी संच्था में प्रिस्रिक्षण हुआ है वह किस बात के उपर प्रिस्रिक्षण किया गया है ये कारिक्रम मद्प देश जन अवियान परसत तीकमगर द्वारा आयोजित किया गया ये कारिक्रम एक आत्म अवियान ध्यान और योग के संब्द में आयोजित हुआ है इसका मुखोदेश है ध्यान और योग से सभी को जोड़ना सभी लोग जीवन में बहुत अधिक तनाव में रहते हैं इस योग के द्वारा इस ध्यान के द्वारा सभी को इससे तनाव से मुक्ती मिलती है और इसको हर दिल इस तरह से करने से तनाव मुक्त रहकर और निरोग रहकर अपना जीवन ब्यतित कर सकते हैं जो पिसिक्षण आप लोगों को दिया गया है क्या आपको बच्चों को भी ये पिसिक्षण देंगे बिलकुल इससे बच्चों को बहुत अधिक लाब है क्योंकि बच्चे अभी पढ़ाई करते हैं वो इस ध्यान के द्वारा इसके द्वारा अपने आपको स्वस्त रख सकते हैं और इससे उनका स्वस्त रहना निश्चत है और उनको यह कारिक्रम के द्वारा उनको बताया गया कि प्रिति दिन आप लोग एक 10 मिनट के लिए 15 मिनट के लिए ध्यान अवस्त करें सर इस प्रसिक्षण के आवयक कोन है इस प्रसिक्षण के आवयक हार्ट फुलनेश सस्थान इवं जनवियान प्रसत मद्वदेश के सेयुक्ट तत्वाधान में आवज़िद हुआ है आप चैनल के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं ये चैनल के माध्यम से हम सभी को यही बताना चाहते हैं कि सभी को इस ध्यान और योग से जोड़ना चाहिए और सभी को इसको अपनाना चाहिए जिससे सभी लोग सौस्त रहें खुस रहें और अपना जीवन व्यतीत करें दोन दो